Ayurved samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, हमारे जो nuskhe होते हैं वो वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं, इसलिए आप लोग हमारे चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें। आप चाहते हैं कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो आप बेल आइकन को प्रेस कर लें, नोटिफिकेशन भी आपको घर बैठे और सबसे पहले मिल सकेगा। दोस्तों, किसी पेड़ के तने को चीरा लगाने पर उससे जो स्राव निकलता है वह सूखने पर भूरा और कड़ा हो जाता है, उसे ही गोंद कहते हैं। ये शीतल और पौष्टिक होता है। उसमें उस पेड़ के ही औषधीय गुण होते हैं। आयुर्वेदिक दवाइयों में गोली या बटी बनाने के लिए इस गोंद का इस्तेमाल होता है। कीकर या बबूल का जो गोंद होता है वो बहुत ही पौष्टिक होता है। नीम का गोंद रक्त की गति को बढ़ाने वाला स्फूर्तिदायक पदार्थ है। इसे ईस्ट इंडिया गम भी कहते हैं क्योंकि इसमें नीम के सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं। दोस्तों, आप अगर इसका सेवन करेंगे तो आप हमेशा स्फूर्तिदायक बने रहेंगे। पलाश के गोंद से हड्डियां मजबूत होती हैं। पलाश का 1 से 3 ग्राम गोंद मिश्री युक्त दूध अथवा आंवले के रस के साथ लेने से बल एवं वीर्य की वृद्धि होती है तथा अस्थियां मजबूत बनती हैं और शरीर पुष्ट होता है। ये गोंद गर्म पानी में घोलकर पीने से दस्त व संग्रहणी में आराम मिलता है। आम का गोंद स्तंभक और रक्त प्रसादक है। इस गोंद को गर्म करके फोड़ों पर लगाने से पीप बहकर बह जाती है और आसानी से घाव भर जाता है। आम के गोंद को नींबू के रस में मिलाकर चर्म रोग पर लेप किया जाता है। सेमल का गोंद मोचरस कहलाता है। यह पित्त का शमन करता है। अतिसार में मोचरस चूर्ण 1 से 3 ग्राम को दही के साथ प्रयोग करते हैं। श्वेत प्रदर में इसका चूर्ण समान भाग चीनी मिलाकर प्रयोग करना लाभकारी होता है। दंत मंजन में मोचरस का प्रयोग किया जाता है। बारिश के मौसम के बाद कबीट के पेड़ से जो गोंद निकलती है वो गुणवत्ता में बबूल की गोंद के समकक्ष होती है। गुग्गुल एक बहुवर्षीय झाड़ीनुमा वृक्ष है जिसके तने और शाखाओं से गोंद निकलता है जो सगंध गाढ़ा तथा अनेक वर्ण वाला होता है। यह जोड़ों के दर्द के निवारण और धूप अगरबत्ती आदि में इस्तेमाल होता है। ग्वार की फली के बीज से गैलेक्टोमेनन नामक गोंद निकलता है। ग्वार से प्राप्त गम का उपयोग दूध से बने पदार्थों जैसे आइसक्रीम, पनीर आदि में किया जाता है। इसके साथ ही अन्य कई व्यंजनों में भी इसका उपयोग किया जाता है। ग्वार के बीजों से बनाए जाने वाला पेस्ट भोजन, औषधीय उपयोग के साथ ही अनेक उद्योगों में काम आता है। इसके अलावा सहजन, बेर, पीपल, अर्जुन आदि पेड़ों के गोंद में उसके औषधीय गुण मौजूद होते हैं। दोस्तों, Ayurved samadhan जीवन जीने की एक पद्धति है जिसमें बताए गए nuskhe वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए Ayurved samadhan, क्योंकि Ayurved samadhan है हर रोग का निदान।